नमस्कार दोस्तों, हमारे देश में कहा जाता है कि ज़िंदगी जीने के लिए पैसे ज़रूरी नहीं है। भारत में लोग ज़मीन से जुड़े होते हैं तो यहाँ लोग ज़्यादा अच्छे से ज़िंदगी जी सकते हैं, भले ही पैसे हो या ना हो। वैसे भी हमारे देश में हर कोई ये सुनते हुए बड़ा हुआ होगा कि हमारा देश एक लोकतांत्रिक देश है। दुनिया जहाँ से ज़्यादा डेमोक्रेसी हमारे देश में है। अब्राहम लिंकन ने डेमोक्रेसी की डेफिनेशन बताई थी और मुझे लगता है हम सभी ने उसे किसी ना किसी क्लास में ज़रूर पढ़ा होगा। ये डेफिनेशन है जनता का जनता के लिए जनता के द्वारा शासन। यानी लोकतंत्र में आम आदमी ही सत्ताधारी होता है और उसकी अनुमति से ही शासन चलता है। लेकिन असल में ये हमें और आपको फुद्दू बनाने के लिए पढ़ाया जाता है, या यूँ भी कह सकते हैं कि ये हमारे दिमाग को, हमारी सोच को सीमित रखने के लिए पढ़ाया जाता है। मुझे जब से ये लोकतंत्र, साम्यवाद, मार्क्सवाद या समाजवाद समझ में आया, तब से मैंने जाना कि हमारे देश में लोकतंत्र नहीं, पूंजीवाद है। आज राजनीति शास्त्र और मार्केटिंग की क्लास में मैं आपको यही बताऊंगा कि कैसे मुट्ठी भर पूंजीपति हमारे देश की 140 करोड़ जनसंख्या को अपनी उंगलियों के इशारे पर नचाते हैं। पंद्रह दिन पहले तक फिल्म पठान की रिलीज पर तलवार लटकी हुई थी, लेकिन माहौल कैसे चालाकी से बदला गया ये थोड़ा सा मैंने आपको पिछली दो वीडियोस में बताया है। अब उससे आगे की कहानी। काफ़ी लोग पठान का विरोध कर रहे थे, लेकिन हकले खान की फिल्म आते ही पीएम, सीएम, एमपी, एमएलए सबके सब लपेटा लेने लगे और अचानक से गंदगी का ढेर बॉलीवुड एक आदर्श फिल्म नगरी बन गया और इस देश के महामानव को स्पेशल बयान देना पड़ा कि भाई बॉलीवुड के खिलाफ इस तरह की बयानबाजी ना करे, इससे हमारे जो आदर्शवादी फिल्म मेकर हैं उनको नुकसान होता है। इसके बाद सारे नेता, मंत्री, दलाल, पत्तलकार चैनल पठान के स्वागत में अपनी पतलून खोल के खड़े हो गए। लेकिन बार-बार एक सवाल कि आखिर बड़े-बड़े नेता और मंत्री और न्यूज़ चैनलों को इसकी ज़रूरत क्या आन पड़ी? भाई कुछ तो कारण रहा होगा। खैर, देश की जनता तक पठान फिल्म की गूंज सुनाई देनी चाहिए और इसके लिए मीडिया और नेता दिन रात पीआर की तरह काम करने लगे। लेकिन अब हकले खान को खुश करने के लिए, सॉरी, श्री हकले खान जी को खुश करने के लिए कल की वीडियो में एक छपरी फैन बुरा मान गया कि तू उन्हें उन्हें हकला खान कैसे कह रहा है। तो मेरे छपरी मुन्ना, आज मैं इज्जत से नाम ले रहा हूं तेरे बकरी खान का। चल अब पान पराग वाली बत्ती सी दिखा और एक स्माइल मार। खैर, अब सुअर स्टार श्री हकले खान जी को खुश करने के लिए एक और बड़ी पीआर ट्रिक यूज की गई है।
राष्ट्रपति भवन में पठान फ़िल्म की स्पेशल स्क्रीनिंग रखी गई है और बड़े बड़े नेताओं के साथ देश की माननीय प्रेसिडेंट साहिबा जी ने पठान फ़िल्म का लुत्फ उठाया है। और ज़ोर शोर से इस खबर को बाकायदा मीडिया में चलवाया जा रहा है कि राष्ट्रपति भवन में पठान की स्पेशल स्क्रीनिंग रखी गई है। देख रहा है ना विनोद, नए भारत का कमाल। अब राष्ट्रपति राष्ट्रपति नहीं रहा, पद की गरिमा और कार्यों की बात नहीं होती। बात होती है कि राष्ट्रपति भवन में पठान फ़िल्म की स्क्रीनिंग रखी गई ताकि देश की भोली भाली जनता उससे प्रभावित हो और वो भी फ़िल्म देखने दौड़ी चली जाए। ये मार्केटिंग का एक हिस्सा होता है। मार्केटिंग का टाइप कि किसी को पता भी ना चले और प्रोडक्ट की मार्केटिंग अच्छे से हो जाए। आप लोगों ने देखा होगा कि किसी सॉन्ग में या किसी फ़िल्म में एक खास ब्रांड की चीज़ें यूज़ की जाती है, मतलब उनको दिखाया जाता है। और दिखाना किसी गाने में या फ़िल्म के अंदर ये कहा नहीं जाता कि आप उसको यूज़ करो या उसको खरीदो, लेकिन सिर्फ़ उसको दिखाया जाएगा। सिर्फ़ लोगों की नज़र में लाना ही मार्केटिंग का मेन मोटिव होता है, ताकि देखने वालों के दिमाग में ये बात आए कि अरे ये सेलिब्रिटी या ये बड़ा आदमी इस ब्रांड को यूज़ करता है, तो देखने वालों का उस प्रोडक्ट पर या उस ब्रांड पर फोकस हो जाता है। फिर उस प्रोडक्ट को इसका डायरेक्ट या इनडायरेक्ट वे में कहीं ना कहीं फ़ायदा मिलता है। यही हो रहा है आज की डेट में हमारे देश में। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर बॉलीवुड की तरफदारी करते हैं, फेवर करते हैं। मीडिया के दलाल पत्तलकार एंकर पठान फ़िल्म देखने जाते हैं तो बाकायदा ट्वीट करते हैं। बार बार फेक कलेक्शन बता बताकर लोगों को याद दिलाया जाता है कि भाई फ़िल्म तो बम्पर कमाई कर रही है, आप लोगों ने देखी या नहीं। उसी मार्केटिंग का हिस्सा है कि राष्ट्रपति भवन में फ़िल्म की स्पेशल स्क्रीनिंग रखी गई और इस खबर को बढ़ा चढ़ाकर मीडिया में बताया जा रहा है ताकि लोगों को पता चले कि राष्ट्रपति भी फ़िल्म देख रही है और वो भी कौन सी, पठान। फिर क्या दिक्कत है भाई, हर कोई देखने जाएगा। ब्रेन वॉश किया जा रहा है लोगों का कि जब राष्ट्रपति पठान फ़िल्म देख सकती है तो हम क्यों नहीं देख सकते। और राष्ट्रवादी सरकार तो ब्रेन वॉश करने में माहिर है। वैसे महामानव जी अपने रास्ते से आज की डेट में भटके हुए लग रहे हैं। आजकल जनाब के तेवर थोड़े बदले बदले हैं। अभी हफ़्ते भर पहले मोदी जी अजमेर गए और वहाँ जाकर उन्होंने अजमेर शरीफ पर चादर चढ़ाई। साथ में आपको दिख रही होंगी शुद्ध हिंदू सोच रखने वाली श्रीमती स्मृति ईरानी। ये अपनी बेस्ट फ्रेंड के घर में रहती थी और फिर फ्रेंड के पति से इन्होंने शादी कर ली। इनके पति पारसी हैं, मतलब जो इनके प्रेजेंट में पति हैं वही जो पास्ट में इनकी फ्रेंड के पति थे। समझ रहे हैं ना, जो इनकी फ्रेंड के पति थे वो आज की डेट में इनके पति है, वो एक पारसी हैं। लेकिन ये शादी के बाद भी हिंदू हैं, वो भी कट्टर। मोदी जी ने दो बार लोकसभा चुनाव जीते हिंदुओं को पागल बना के, हिंदूवादी सोच दिखा के। लेकिन ये जो परिवर्तन है ये किसी की समझ में आ रहा हो तो भाई मुझे बताना जरूर, मेरी समझ में नहीं आ रहा है। क्योंकि बात वही है, हम बोलेगा तो बोलोगे कि बोलता है। कुछ दिन पहले बयान दिया कि मुस्लिम समाज के बारे में गलत बयानबाजी ना करे, फिर खुद जाके दरगाह में चादर चढ़ाते हैं। और अभी कल परसों एक और बयान सामने आया है। सूफी सम्मेलन में मोदी जी ने कहा कि इस्लाम का असली मतलब ही अमन और शांति है। अल्लाह के निन्यानवे नामों में से किसी का भी अर्थ हिंसा नहीं है। मोदी जी ने आगे कहा कि आतंकवाद और धर्म के बीच में कोई भी रिश्ता नहीं होता है। आतंकवाद को धर्म से नहीं जोड़ा जाना चाहिए। आतंकवाद का कोई धर्म नहीं होता। अब सोचो आप, सोचो सोचो कि ऐसे मुसलमानों के लिए इस तरह का बयान कोई और नेता दे देता या ऐसे चादर कोई और नेता चढ़ा देता तो अब तक उसे मुल्ला, गद्दार, आतंकवादी, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी, कटपीस, मौलवी और पता नहीं कैसे कैसे नामों से नवाजा जाता। बाकायदा उस नेता को सर्टिफिकेट इशू कर दिया जाता। अब किसी में हिम्मत है कि इस सो कॉल्ड हिंदुवादी नेता के बारे में दो अनमोल शब्द कहे? मुझे नेताओं के रंग बदलने पर ताज्जुब नहीं होता है। मैं तो ये सोच रहा हूं कि वो बेचारे भोले भाले और मासूम लोग मोदी साहब के सहारे जो हिंदुओं को जगाने चले थे, वो अब क्या करेंगे? छोड़ो, ये उनकी प्रॉब्लम है, हमें क्या करना है। मोदी जी खुलकर इस्लाम का गुणगान करने में आज की डेट में लगे हुए हैं और बॉलीवुड को ये जो सपोर्ट की जा रही है ये भी इसी रणनीति का हिस्सा है। पठान बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन जितना भी कलेक्शन कर रही है, मैं खुल के बोलता हूँ, ये जो कलेक्शन हो रहा है ये पीएम मोदी जी के उस बयान की वजह से हो रहा है जो उन्होंने बॉलीवुड को फेवर करने वाला बयान दिया था। और बॉलीवुड के भांड हकले खान की फिल्म को जो सिक्योरिटी दी गई उसकी वजह से ये फिल्म आज की डेट में थिएटरों में चल पा रही है। मुझे पता है आज की डेट में भी अभी भी काफ़ी लोगों की आंखें नहीं खुलेंगी, लेकिन इतिहास गवाह है कि जब जब पैसे वालों की ज़मीन आम आदमी ने हिलाई है तब तब पैसे वाले और पावर वाले एक ही छोर पर खड़े मिलते हैं और एक दूसरे की धोती खुलने से बचाने में लगे होते हैं। आम आदमी कल भी गुलाम था, आज भी गुलाम है। पठान की अलग-अलग तरीके से जो मार्केटिंग की जा रही है वो दिखाता है कि ये नेता चाहते हैं कि आम आदमी महीने में पंद्रह सौ, दो हज़ार, बीस हज़ार रुपये कमाए, उससे ज़्यादा ना बढ़े, और महीने में जो पंद्रह बीस हज़ार कमाता है उसमें से चार पाँच हज़ार भांडों की फिल्म देखने में खर्च कर दे। किसके नाम पर? एंटरटेनमेंट के नाम पर। मिलता क्या है? सेमी पॉन फिल्में। गरीबों को गरीब बना के रखो, अनपढ़ों को अनपढ़ बना के रखो, नतीजा क्या होगा? नतीजा ये होगा कि सौ सौ रुपये में जहां मर्जी वहां वोट खरीद ली जाएगी। और जो थोड़े बहुत पढ़े लिखे लोग हैं उन्हें व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी में भर्ती करा दो और धर्म की अफीम चटा दो, आगे का काम वो खुद कर लेंगे।
मोदी सरकार ने सही समय पर, सही टाइम पर बॉलीवुड को फेवर किया है और सही समय पर आतंकवाद और धर्म के बीच में जो रिश्ता था वो दिखना बंद हुआ है। असल में अब से पहले जो मास्टर स्ट्रोक बोला जाता था कि मोदी जी ने कोई काम किया है तो मास्टर स्ट्रोक है, वास्तव में वो कोई भी मास्टर स्ट्रोक नहीं थे। मास्टर स्ट्रोक ये है। हिंदू मुस्लिम का रायता तो फैलता ही रहेगा, लेकिन बॉलीवुड को फेवर करने का क्या परिणाम होगा आने वाले समय में, वो मैं आपको जल्दी ही किसी और वीडियो में बताऊंगा। वैसे आप भी बदले बदले सरकार के बारे में अपने उच्च विचार कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं और ये भी बताना कि राष्ट्रपति भवन में पठान हकले की फिल्म की स्पेशल स्क्रीनिंग रखने के पीछे क्या वजह रही होगी या क्या मजबूरी होगी। अभी इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलता हूँ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय राम जी की।